नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है लक्ष्मण और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल लवर। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे कि आप Union Bank of India में खाता कैसे खोल सकते हैं बिल्कुल फ्री में। जी हाँ दोस्तों, आपको किसी भी प्रकार का चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, आप बिल्कुल जीरो बैलेंस खाता घर बैठे आसानी से खोल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो कहते हैं स्टार्ट। और दोस्तों, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो करें लाइक और चैनल को शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, चलते हैं हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको अपना Union Bank of India में अकाउंट खोलकर दिखा देते हैं।
हेलो दोस्तों, आ चुके हैं हम अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर। आप चाहे तो मोबाइल की स्क्रीन पर जाकर भी अपने अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप से क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। फिर दोस्तों आपको क्रोम ब्राउज़र पर सर्च करना है Union Bank of India account opening. तो दोस्तों हमने यहाँ पर गूगल पर लिख लिया है। फिर दोस्तों आपको इसे सर्च कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप क्रोम ब्राउज़र या गूगल पर सर्च करते हैं तो दोस्तों आपके सामने गवर्नमेंट की पहली website Union Bank of India account opening खुलकर शो होगी। आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों यहाँ पर नियम और शर्तें दी गई हैं, आपको इसे रीड कर लेना है। मैं दोस्तों इसे क्लोज कर देता हूँ। दोस्तों जैसे आप इसे क्लोज करते हैं तो दोस्तों आपके सामने Union Bank of India का फर्स्ट पेज खुलकर शो हो जाएगा। दोस्तों आप जिस भी व्यक्ति का account open करना चाहते हैं आपको यहाँ पर उसका पहले आधार कार्ड नंबर यहाँ पर इंटर कर देना है। तो चलिए दोस्तों, हम जिसका भी account open कर रहे हैं हम उसका यहाँ पर आधार कार्ड नंबर इंटर कर देते हैं। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर एक कैप्चा कोड यहाँ पर फिल करना होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं सिलेक्ट स्मॉलेस्ट नंबर फ्रॉन्ट। तो दोस्तों यहाँ पर बोला जाए सबसे छोटा अंक यहाँ पर प्रतिष्ठित करें। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर बीस, दो दोस्तों यहाँ पर पंद्रह है तो दोस्तों मैंने इसे पंद्रह लिख दिया। फिर दोस्तों मैं इसे सबमिट कर देता हूँ। अगर दोस्तों आपके में दोस्तों प्लस घटाना भी आता है तो दोस्तों आपको उसे एंटर कर देना है। फिर दोस्तों आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर एंटर है दोस्तों रजिस्टर है, उस पर एक ओ टी पी सेंड की जाएगी। आपको उस ओ टी पी को यहाँ पर फिल कर देना और नीचे दोस्तों वैलिडेट ओ टी पी पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप वैलिडेट ओ टी पी पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके सामने कस्टमर की सारी डिटेल खुलकर शो हो जाएगी और दोस्तों आपको यहाँ पर उसकी सारी डिटेल यहाँ पर शो हो जाएगी। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर फादर का नाम इंटर कर देना है। दोस्तों जो आपके सामने यहाँ पर फादर नाम लिखा है, फिर दोस्तों आपको उसके बगल में मदर का नाम और दोस्तों आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर पहले से यहाँ पर कस्टमर की शो हो जाएगी। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर कस्टमर का एक मोबाइल नंबर इंटर कर देना और दोस्तों आपको यहाँ पर एक ईमेल आईडी और दोस्तों आपको यहाँ पर कस्टमर का पैन नंबर इंटर कर देना है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर स्टेट को चुनना है और दोस्तों फिर आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट आपका ज़िला क्या है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर परफेक्ट ब्रांच, दोस्तों आपके पास में जो भी ब्रांच है वो यहाँ पर शो हो जाएंगी। आपको यहाँ पर आप किसी एक ब्रांच को यहाँ पर चुन लेना है, जो भी आपके पास होगी वो आपको यहाँ पर शो हो जाएंगी। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों हम अपनी सारी डिटेल फिल करके कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। दोस्तों जैसे आप कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। फिर दोस्तों आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन खुलकर शो हो जाएंगे। आपको यहाँ पर दोस्तों आपको सारी डिटेल यहाँ पर भी शो हो जाएगी कस्टमर की। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर जो एड्रेस दिया है दोस्तों आपको यहाँ पर हाउस नंबर दोस्तों आपको यहाँ पर भरना है और दोस्तों आपको लोकलिटी और दोस्तों आपको यहाँ पर पिन कोड एंटर करना होगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर हाउस नंबर और दोस्तों आप यहाँ पर और दोस्तों आप यहाँ पर पिन कोड अपना यहाँ पर फिल कर सकते हैं। अगर दोस्तों इनका जो यहाँ पर स्टेट है दोस्तों आपको यहाँ पर इसे, इसे भी सिलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों इनका एड्रेस दोस्तों आधार कार्ड के सेम है तो दोस्तों आपको यहाँ पर सेम एड्रेस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप सेम एड्रेस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके जो भी आधार कार्ड में एड्रेस है वो यहाँ पर फिल हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो चलिए दोस्तों मैं इसे सेम एड्रेस पर क्लिक करता हूँ तो दोस्तों मेरे आधार कार्ड में जो भी एड्रेस है वो यहाँ पर सेम फिल हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको इसे फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है जिसका भी आप Account open कर रहे हैं एक क्या करते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं जिनका Account open कर रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर दोस्तों कृषि यानी कि दोस्तों खेती करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर मैं एग्रीकल्चर लावर भर देता हूँ, यानी दोस्तों ये कृषि का काम करते हैं। फिर दोस्तों आपको रीजन में जाना है और दोस्तों आपको यहाँ पर हिंदू मुस्लिम दोस्तों जिस भी यहाँ कास्ट हैं दोस्तों आपको उसे भर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं हिंदू सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर कास्ट का ऑप्शन शो होगा, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर O B C S T S C दोस्तों आपको यहाँ पर अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर ओ बी सी सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर दोस्तों आपको एनुअल इनकम पर क्लिक करके लेस देन पचास हज़ार पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर सोर्स ऑफ इनकम पर क्लिक करना है। दोस्तों आप जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों ये क्या करते हैं, इनका कोई बिजनेस है, सैलरी, तो दोस्तों यहाँ पर मैं अदर के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ क्योंकि ये अदर करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ओके के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर नेट का ऑप्शन, दोस्तों यहाँ पर जो नेटवर्थ का ऑप्शन है आपको इस पर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको लेस देन आर एस दस लाख के ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों आपको यहाँ पर लेस देन दस लाख के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आपको प्लेस ऑफ बर्थ, दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान देना है जहाँ पर दोस्तों आपका जन्म हुआ है, दोस्तों आपको यहाँ पर जन्म का यहाँ पर स्थान लिखना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर मध्य प्रदेश से हूँ तो दोस्तों यहाँ पर मैं मध्य प्रदेश लिख देता हूँ। तो दोस्तों आपको यहाँ पर जन्म का स्थान लिख देना है मध्य प्रदेश। दोस्तों आप जिस भी स्टेट से हैं तो आपको यहाँ पर लिख देना है। फिर दोस्तों आपको कंट्री ऑफ बर्थ, तो दोस्तों आपका बर्थ जो आपका जन्म है वो किस कंट्री में हुआ था, दोस्तों यहाँ पर मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर नॉन ही रहने देना है। और दोस्तों यहाँ पर पूछा जाए मैरिटल स्टेटस, तो दोस्तों आपकी अगर शादी हो गई है तो दोस्तों आप यहाँ पर मैरिड, अगर नहीं हुई है तो दोस्तों आप सिंगल। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर सिंगल सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर दोस्तों आपको यहाँ कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर शो हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर एक नॉमिनी डिटेल देनी होगी। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं नॉमिनी का फुल नाम इंटर कर देता हूँ। तो दोस्तों आप जिन जिन्हें भी आप दोस्तों नॉमिनी बनाना चाहते हैं दोस्तों आपको यहाँ पर उनका यहाँ पर फुल नाम यहाँ पर इंटर कर देना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर उनके फादर का फुल नाम यहाँ पर इंटर कर देता हूँ।
फिर दोस्तों आपको यहाँ पर नॉमिनी का दोस्तों रिलेशन भी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने फादर का फुल नाम एंटर कर दिया। फिर दोस्तों नॉमिनी रिलेशन पर आपको क्लिक करना है और दोस्तों आपके जी इनका रिश्ता क्या है, तो दोस्तों इनका फादर का रिश्ता है। फिर दोस्तों आपका नॉमिनी का एड्रेस दोस्तों अगर सेम है तो दोस्तों आप सेम एड्रेस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो एड्रेस सेम फिल हो जाएगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पर सेम एड्रेस पर क्लिक कर देता हूँ। अगर दोस्तों आपका एड्रेस अदर है तो आप अदर भी यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर पूछा रहा है is nominee minor, तो दोस्तों क्या नॉमिनी अठारह साल से कम है? अगर यस तो हाँ, नहीं है तो नहीं। तो चलिए दोस्तों मेरा जो नॉमिनी है वो अठारह साल से ऊपर का है तो दोस्तों मैं नो कर देता हूँ। फिर दोस्तों यहाँ पर पूछा जाए वेदर नाम of the nominee be printed on passbook, तो दोस्तों अगर आप नॉमिनी का नाम पासबुक पर चाहते हैं तो दोस्तों यस, नहीं चाहते हैं तो नो। तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पर यस कर दिया है। फिर दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है आप क्या क्या लेना चाहते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पर एटीएम, मोबाइल बैंकिंग और एसएमएस बैंकिंग पर क्लिक कर देता हूँ। अगर दोस्तों आप चेक बैंकिंग भी यहाँ पर चेक बुक लेना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस पर क्लिक कर दें, लेकिन दोस्तों हम चेक बुक नहीं लेना चाहते हैं तो दोस्तों हम इसे खाली छोड़ देते हैं। फिर दोस्तों हम कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। दोस्तों जैसे आप कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके सामने यहाँ पर लास्ट पेज खुलकर शो होगा। और दोस्तों आपको यहाँ पर कस्टमर फ़ोटो, दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कस्टमर फ़ोटो साइज बिटवीन बीस के बी से पचास के बी। दोस्तों जो कस्टमर का फ़ोटो है वो बीस से पचास के बी के बीच में होना चाहिए। तो हम यहाँ पर चॉइस फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और दोस्तों यहाँ पर हम कस्टमर का फ़ोटो यहाँ पर चॉइस करके अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। दोस्तों जैसे आप अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों कस्टमर का फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। फिर दोस्तों नीचे मांगा जा रहा है कस्टमर सिग्नेचर साइज बिटवीन बीस टू पचास के बी। दोस्तों कस्टमर का जो सिग्नेचर है वो यहाँ पर आपको चॉइस का लेना है। दोस्तों यहाँ पर बीस से पचास के बी का होना चाहिए। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर इसे अपलोड कर देना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर कस्टमर का सिग्नेचर है वो यहाँ पर अपलोड कर देते हैं। दोस्तों आप जैसे अपलोड करते हैं तो वो कस्टमर का सिग्नेचर भी यहाँ पर शो हो जाएगा। फिर दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है आधार कार्ड इमेज। दोस्तों आधार कार्ड को आपको यहाँ पर फ्रंट पेज यहाँ पर अपलोड करना है जिसका साइज बीस के बी से सौ के बी के बीच में होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर हम चॉइस फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और दोस्तों अपने आधार कार्ड को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर दोस्तों आपको नीचे यहाँ पर अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपका जो आधार कार्ड है वो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा टाइम लगता है, दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेना है। फिर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मेरा आधार कार्ड अपलोड हो चुका है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर कम्युनिकेशन प्रूफ, तो दोस्तों आपको नीचे आना है और दोस्तों यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस प्रूफ, दोस्तों आप यहाँ पर आधार कार्ड का दोस्तों आप बैक पेज भी यहाँ पर दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं कम्युनिकेशन प्रूफ के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और दोस्तों आप यहाँ से कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लें जो भी आपके पास है, दोस्तों आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर अलॉटमेंट लेटर के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों जैसे आप इस पर क्लिक कर सकें, फिर दोस्तों आपको चॉइस फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर मैं आधार कार्ड का दोस्तों जो यहाँ पर बैक पेज यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर अपलोड फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपका जो आधार कार्ड का जो बैक पेज है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको इसे सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों जैसे आप सेव के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मेरा application save successfully your reference number. दोस्तों आपको इसे रेफरेंस नंबर को यहाँ से कॉपी करके रख लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं इसे रेफरेंस नंबर को कॉपी करके रख लेता हूँ। फिर दोस्तों आपको फॉर्म को सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपका जो खाता है वो यहाँ पर खुलकर शो हो जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं थैंक यू यू रिक्वेस्ट. दोस्तों यहाँ पर जो मेरी रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर पहुँच चुकी है। फिर दोस्तों आपको डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है तो हमारा जो फॉर्म है वो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा जो फॉर्म है वो यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। फिर दोस्तों आपको इसे कहीं भी कंप्यूटर पर जाकर प्रिंट करवा लेना है और दोस्तों प्रिंट करके आपको इसे बैंक में जमा कर देना है। तो दोस्तों आपको तुरंत पासबुक, एटीएम और दोस्तों आपको नेट बैंकिंग की सुविधा उपलब्ध हो जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको रंगीन में प्रिंट करना है और दोस्तों आपको इसे बैंक में जमा कर देना है। तो दोस्तों आप इस तरह से अपने Union Bank of India में account open कर सकते हैं।